एक व्यस्त अस्पताल के कमरे में बैठे थोड़ा आराम कर रही है उन में से एक आपात कालीन डॉक्टर है और दूसरी मनोचिकित सक दोनों पिछले दस घंटे से लगातार काम कर रही है दोनों ठक चुकी है फिर भी पूरी लगन के साथ काम कर रही है मेरा हर जोड दुख रहा है हर रोज की तरहा आज भी शरनार्थियों की नाखत्मोंने वाली लाइन थी मेरे क्लीनिक में मेरी एमर्जनसी ट्यूटी में बहुत शरनार्थि मरीज है कुछ तो इतनी भयानक हालत में आये हैं कि देखा भी नहीं जा रहा था कितनी दड़नाक कहानिया है हर नई शरनार्थि को देख कर मुझे अपनी हालत याद आ जाती है बिल्कुल मुझे भी बार बार अपने पर गुजरिवी चीज़े याद आ जाती है जैसे जैसे जंग बढ़ते जा रही है वैसे वैसे एमर्जन्सी वाट और भरते जा रही है एक बिस्तर पे दो दो शरनार्थियों को रखना पड़ रहा है जल्दी से पहले चाय पीलूँ इस से पहले कोई मरीज बुला ले बहुत ठक गई हूँ तब ही मनोची कित्सक के लिए एक इमर्जन्सी कॉल आता है मुझे जाना है हिम्मत रखो हमारा सफर अभी लंबा है भगवान जाने ये जंग का अंत कब होगा डॉक्टर जल्दी आए एक शरनार्थि का बहुत खून बह रहा है ये विचारी कितनी बुरी तरह जख्मी है बैच चाओ प्लीज डॉक्टर मैं बैच नहीं सकती मेरी कमर में बहुत चोट आई है बहुत दर्द हो रहा है नर्स प्लीज मैं इसको दर्द का इंजेक्शन लगाकर साइट की करवट से लिटा दो डॉक्टर एक और शर्णार्थी आई है पिछे वाले कमरे में उसको बहुत जख्म है प्लीज इधर भी आकर देख लीजे ठीक है नर्स शर्णार्थी मरीज को पांच पसंद ग्लुकोस डिप शुरू कर दो और ब्लड प्रेशर और पाल्स चेक करती रहना मैं अभी आकर देखती हूँ कैसी हो सपना अब तो तुम ठीक लग रही हो दो महीने हो गए तुमको यहां आए जी डॉक्टर दीदी मैं पहले से ठीक हूँ लेकिन कोई दिन नहीं जाता जब मुझे मा की याद नहीं आती हाँ सपना काश के धर्ती के लोग हम लड़कियों को अपना दुश्मन न समझते लेकिन हमारी तो कभी न अंत होने वाली जंग है मेरी मा तो मुझे मारना नहीं चाहती थी लेकिन मेरे पापा उनको जबर्दसी अस्पताल में एडमिट कर आए और मा कुछ भी ना कर सकी अब भी मेरी मा को मेरे जाने का दुख है सपना रो मत मेरी कहानी तो तुम से ज्यादा दुख़द है मेरी तो मा ने खुद अपनी मर्जी से मुझे अपने जीवन से धक्का दिया था मैं भी यहां बहुत दुखी और तूटी हुई आई थी लेकिन यहां पर मुझे वो प्यार मिला जो मुझे अपने माबाप से नहीं मिल पाया यही कारण है कि आज मुझ में इतना आत्म सम्मान है और इतनी हिम्मत है कि मैं मनोचे कितसक बन कर और बच्चियों के दुखदर्थ का इलाज करती हूँ डॉक्टर दीदी आप कितनी दयालू है मुझे आपको देखकर साहस आता है और मैं भी धर्ती से आने वाली शर्नार्थी बच्चियों की सहायता करना चाहती हूँ डॉक्टर डॉक्टर जल्दी आईए एक शर्नार्थी बहुत नाजुखारत में आई है पूरा सर से पैर तक जली हुई है हे भगवान ये तुम मेरी मा है मा तुम भी मेरे पास महुंच गई कितना बुरा चलाया है आपको मा तुमने मुझे मा बोला तुम मुझे जानती हो मा आपने मुझे नहीं पैचाना मैं आपकी रजनी हूँ याद नहीं सालों पहरे आपको मुझे से अलग किया गया था रजनी मेरी बच्ची मुझे माफ कर दे तुम्हारी दादी ने मुझे तुझसे अलग करवाया था आज उसकी ही सजा पा रही हूँ पोता ना देने पर वो रोज मुझे जली कटी सुनाती थी और एक दिन उन्हों ने और तुम्हारे पिता ने मेरे पर मिट्टी का तेल डाल कर मुझे आग लगा दी मा मुझे पता है आप बेबस्ती काश क्या आप स्ट्रॉंग होती तो कम से कम अपने आपको तो बचा लेती बेटा दुनिया के लोग बहुत कटोर है वो औरत को कभी मजबूत होता देख ही नहीं सकते धर्ती के लोगों ने तो लड़कियों के विरूद कभी न खतम होने वाली जंग जारी रखी हुई है ना जाने इस यूद का कब अंथ होगा क्या आपको लगता है कि एक औरत की जिन्दगी का अस्तित्व आदमी के मुकाबले कम महत्व पूर्ण है सदियों से महिलाओं को दबाने का नतीचा है कि लाखो लड़कियां, जनपूर्व, लिंग जाँच, भ्रून हत्या और भेदभाव के कारण दुनिया से गायब होती जा रही है और दूसरी मनोचिकित सक, दोनों पिछले दस घंटे से लगातार काम कर रही है, दोनों ठक चुकी है, फिर भी पूरी लगन के साथ काम कर रही है मेरा हर जोड दुख रहा है, हर रोज की तरहा आज भी शरणार्थियों की ना खत्मोने वाली लाइन थी मेरे क्लीनिक में मेरी एमरजनसी ट्यूटी में बहुत शरणार्थी मरीज हैं, कुछ तो इतनी भयानक हालत में आया हैं कि देखा भी नहीं जा रहा था कितनी दड़नाक कहानिया हैं, हर नई शरणार्थी को देख कर मुझे अपनी हालत याद आ जाती है, बिल्कुल मुझे भी बार बार अपने पर गुजरिवी चीज़े याद आ जाती हैं, जैसे जैसे जंग बरते जा रही है, वैसे वैसे एमर्जनसी वाट और बरते जा रह है, जल्दी से पहले चाय पीलू, इस से पहले कोई मरीज बुला ले, बहुत ठक गई हूँ, तब ही मनोची गित्सक के लिए एक इमर्जनसी कॉल आता है, मुझे जाना है, हिम्मत रखो, हमारा सफर अभी लंबा है, भगवान जाने ये जंग का अंत कब होगा? डॉक्टर, जल्दी आए, एक शननार्थी का बहुत खुन बह रहा है, ये विचारी कितनी बुरी तरह जखमी है, बैच चाओ प्लीज, डॉक्टर मैं बैच नहीं सकती, मेरी कमर में बहुत चोट आई है, बहुत दर्ध हो रहा है, नर्स, प्लीज मैं इसको दर्ध का इंज लिटा दो, डॉक्टर, एक और शननार्थी आई है पीछे वाले कमरे में, उसको बहुत खम है, प्लीज, इधर भी आकर देख लीजे, ठीक है नर्स, शननार्थी मरीज को 5% ग्लुकोस डिप शुरू कर दो, और ब्लड प्रेशर और पल्स चेक करती रहना, मैं अभी आकर द दिखती हूँ, कैसी हो सपना, अब तो तुम ठीक लग रही हो, दो महीने हो गए तुमको यहाँ आए, जी डॉक्टर दीदी, मैं पहले से ठीक हूँ, लेकिन कोई दिन नहीं जाता, जब मुझे मा की याद नहीं आती, हाँ सपना, काश के धरती के लोग हम लड़कियों को दुश्मन न समझते, लेकिन हमारी तो कभी न अंत होने वाली जंग है, मेरी मा तो मुझे मारना नहीं चाती थी, लेकिन मेरे पापा, उनको जबरदस्ती अस्पताल में एड्मिट कर आए, और मा कुछ भी ना कर सकी, अब भी मेरी मा को मेरे जाने का दुख है, सपना रो मत, मेरी कहानी तो तुम से ज्यादा दुखद है, मेरी तो मा ने खुद अपनी मर्जी से मुझे अपने जीवन से धक्का दिया था, मैं भी यहाँ बहुत दुखी और तूटी हुई आई थी, लेकिन यहाँ पर मुझे वो प्यार मिला, जो मुझे अपने माबाप से नहीं मिल पाया, यही कारण है कि आज मुझे में इतना आत्म सम्मान है, और इतनी हिम्मत है कि मैं मनोचिकित्सक बन कर और बच्चीयों के दुखदर्थ का इलाज करती हूँ, डॉक्टर दीदी, आप कितनी दयालू हैं, मुझे आपको देखकर साहस आता है, और मैं भी धर्ती से आने वाली शर्नार्थी बच्चीयों की सहायता करना चाहती हूँ, डॉक्टर, डॉक्टर, जल्दी आईए, एक शर्नार्थी बहुत ही नाजुखारत में आई है, पूरा सर से पैर तक जली हूई है, हे भगवान, ये तो मेरी मा है, मा, तुम भी मेरे पास पहुंच गई, कितना बुरा चलाया है आपको मा, मा, तुमने मुझे मा बोला, तुम मुझे जानती हो, मा, आपने मुझे नहीं पैचाना, मैं, मैं आपकी रचनी हूँ, याद नहीं, सालों पहले आपको मुझे अलग किया गया था, रचनी मेरी बच्ची मुझे माफ कर दे, तुम्हारी दादी ने मुझे तुझसे अलग करवाया था आज उसकी ही सजा पा रही हूँ पोता ना देने पर वो रोज मुझे जली कटी सुनाती थी और एक दिन उन्हों ने और तुम्हारे पिता ने मेरे पर मिट्टी का तेल डाल कर मुझे आग लगा दे मा मुझे पता है आप बेबस्ती काश क्या आप स्ट्रॉंग होती तो कम से कम अपने आपको तो बचा लेती बेटा दुनिया के लोग बहुत कटोर है वो औरत को कभी मजबूत होता देख ही नहीं सकते धर्ती के लोगों ने तो लड़कियों के विरुद कभी न खतम होने वाली जंग जारी रखी हुई है ना जाने इस युद का कब अंथ होगा क्या आपको लगता है कि एक औरत की जिन्दगी का अस्तित्व आदमी के मुकाबले कम महत्व पूर्ण है सदियों से महिलाओं को दबाने का नतीचा है कि लाखो लड़कियां, जनपूर्व, लिंग जाँच, भ्रून हत्या और भेदभाव के कारण दुनिया से गायब होती जा रही है कुछा मेर अर में जाँचाल यह, अरून है